पहली बार पंचायत राज विभाग अपने हिस्से में लेकर BJP पंचायत चुनाव की जीत सुनिश्चित करने में जुट गई है। सत्ता पक्ष में रहे या विपक्ष में, दलगत आधार बना के पंचायत चुनाव कराने की मांग BJP करती रही है। अब अपने बयानों के जरिए नहीं, NITISH KUMAR पर प्रस्ताव के जरिए भी दबाव बनाया जा रहा है। आकलन ये किया जा रहा है कि मई जून में पंचायत चुनाव होना है और उसको लेके लगातार BJP तैयारियों में है। हमारे साथ बात करने के लिए पंचायत राज्य के सह संयोजक मुकेश कुमार नंदन जी हैं, BJP के वरीय लीडर भी हैं, उनसे बात करेंगे। जो 2017 में अगर बात कर ली जाए तो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे अमित शाह जी, उन्होंने कहा था कि पंचायत टू पार्लियामेंट, इस रोड मैप के तहत उन्होंने बातें की थी। जो हाल ही में हैदराबाद में भी जो चुनाव हुआ उसमें इसी रोड मैप के आधार पे चुनाव लड़ा गया, रणनीति बनाई गई और सफलता हासिल हुई। पंचायती राज का जिम्मा आपको दिया गया, किस प्रकार से जो पंचायत में चुनाव होने वाले मई या जून में ये चुनाव होंगे, उसको लेके किस प्रकार से तैयारी चल रही है, पंचायत लेवल पे आप लोग किस प्रकार से पार्टी को और मजबूत करने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं?
देखिए, लोकल बॉडी का जो भी चुनाव होता है वो आसपास के जो भी राज्य हैं बिहार से सटे हुए या बिहार से सटा हुआ राज्य हमारा जो नया हमसे बना है वो झारखंड जो है, या बंगाल की बात कर लें या उड़ीसा उड़ीसा की बात कर लें या मध्य प्रदेश की बात कर लें, राजस्थान की बात कर लें, जितने भी राज्य हैं इन सारे राज्यों में दलगत आधार पर बरसों से चुनाव होते आ रहे हैं। लेकिन बिहार का ये दुर्भाग्य कहा जाए कि बिहार में अभी तक जो भी नगर निकाय के जो चुनाव होते आए हैं, लोकल बॉडी का चुनाव जो है वो नगर निगम का हो, नगर परिषद का हो, नगर पंचायत का हो, मुखिया हो, बीडीसी हो, इन सब का जो चुनाव होता आया है वो दलगत आधार पर नहीं होता आया। निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी ये प्रयास ज़रूर कर रही है और हम लोग ये अपनी जो राज्य स्तरीय जो नेतृत्व है और केंद्रीय नेतृत्व जो है उनके समक्ष हम लोगों ने इस बात की मांग रखी है कि अगर दलगत आधार पर अगर लोकल बॉडी के चुनाव होंगे तो निश्चित तौर पर जो प्रधानमंत्री जी का जो सपना है कि गांव का विकास करना, वो उसमें हम लोगों को, भारतीय जनता पार्टी के लोगों को ज़्यादा अच्छी भूमिका निभा पाने में जो है वो सहूलियत होगी। चूँकि चुनाव तो होते हैं, लेकिन जिन भी दल के जो जो लोग चुनाव जीत के आते हैं वो कहीं ना कहीं होते तो पॉलिटिकल हैं, लेकिन किसी दल का उनके ऊपर दबाव नहीं रहता है, उनकी सरकार का दबाव उनके उसके ऊपर नहीं रहता है। हम ये चाहते हैं कि अगर हम दलगत आधार पर चुनाव होंगे तो जो अगर किसी भी दल का मुखिया होगा या वार्ड पार्षद होगा, चेयरमैन होगा, वाइस चेयरमैन होगा, जिला परिषद होगा, मेयर, डिप्टी मेयर होगा, तो उसको अब दल के आधार पर जो है हम अपने कार्यकर्ताओं का और अपने जो स्थानीय जो जो नागरिक हैं, चाहे वो गांव में बसने वाले लोग हों या शहर में बसने वाले जो लोग हैं, उनका हम अधिक से अधिक विकास का काम करवा सकेंगे। जो भी हमारी जो केंद्र सरकार की योजना या राज्य सरकार की जो योजना है, वो नली गली की योजना हो या घर घर जल की योजना हो या फिर शौचालय की योजना हो या फिर जो जो ग्रामीण क्षेत्रों में सड़क बनाने की योजना हो, ये जो भी आप देखते होंगे कि केंद्र सरकार की लगभग नब्बे प्रतिशत योजना जो है इन्हीं जो है त्रिस्तरीय पंचायत के जो लोग हैं, जो जीते हुए जनप्रतिनिधि हैं, उनके माध्यम से ही विकास का कार्य किया जाता है।
पंचायत चुनाव की बात कर ली जाए तो छः सीटों पे जो पंचायत चुनाव होता है, छः पद रहते हैं, उसको लेके पंचायत लेवल पे जिस प्रकार से नीति जो नरेंद्र मोदी हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने पंचायत गांव को गांव को और अच्छे ढंग से बनाने के लिए, स्मार्ट बनाने के लिए, तमाम तरह की सुविधाओं के लिए कई तरह की योजनाएं भी चलाई है। अगर सड़क से जो अगर गांव के जोड़ने की बात आ जाए तो प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का उन्होंने शुरुआत किया था। आज पूरी तरह से सुविधाएं भी मिल रही है, लेकिन आवाज़ तो कई बार उठाई गई, लेकिन इस चीज़ को दलगत आधार को बना के जो चुनाव लड़ने की बात आती है वो अभी तक पूरा नहीं हो पाया। इस बार BJP के ही खाते में ये विभाग है, उसको लेके जो प्रस्ताव है वो कैबिनेट को भेजा जाएगा, सरकार की मोहर लगेगी। उसको लेके अभी तक कहाँ आप लोग मतलब जो भी ये जो दलगत आधार बना के जो चुनाव लड़ा जाएगा उसको लेके क्या कुछ बात हो पाई है? पंचायती राज मंत्री जो रेणु देवी है वो डिप्टी सीएम भी है वो।
देखिए देखिए यहाँ मैं आपको एक बात स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि मैं भारतीय जनता पार्टी का पंचायती राज प्रकोष्ठ का प्रदेश का सह संयोजक हूँ। मैं भारतीय जनता पार्टी का जो दृष्टिकोण है मैं वो रख सकता हूँ, बिहार सरकार का दृष्टिकोण मैं नहीं रख सकता हूँ। बिहार सरकार से या केंद्र सरकार से या भारतीय जनता पार्टी की जो राष्ट्रीय नेतृत्व है उनसे हम मांग रख सकते हैं, इसको किस तरीके से लागू किया जाए और इसके जो फायदे हैं हम उस पर चर्चा कर सकते हैं। करना तो अंतोगत्वा जो है बिहार सरकार को तय करना है, करना तो अंतोगत्वा केंद्र सरकार को इस पर निर्णय लेना है, अंतिम निर्णय निर्णय की जो ताकत है वो तो उनके पास है। लेकिन हाँ, इस बार बिहार भारतीय जनता पार्टी ने ये तय किया है और हम बिहार भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को ये निर्देश है और ये हम लोग मजबूती से कि इस बार पंचायत का चुनाव जो होगा, लोकल बॉडी का जो चुनाव होगा, जिला परिषद का चुनाव होगा, बीडीसी का जो चुनाव होगा, हमारे मुखिया का जो चुनाव होगा, उप मुखिया का, सरपंच का जो चुनाव होगा, वार्ड पार्षद का जो चुनाव होगा, ये इस बार भारतीय जनता पार्टी बिहार में पूरे दमखम के साथ लड़ेगी और हमारे अधिक से अधिक कार्यकर्ता चुनाव जीत के आए, ऐसा हम लोग की अपनी पूरी तैयारी है।
नहीं तो पी टू पी 2017 में जो ये बातें की गई थी, रोड मैप तैयार किया गया था, ये तो जो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे उस समय अमित शाह जी, उनका भी सपना था। आप लोगों ने भी इस प्रकार की आवाज़ों को उठाया, इसको लेकर रेणु देवी से बात की, रेणु देवी से बातचीत हुई है?
जी जी, हम लोग अपनी भारतीय जनता पार्टी का जो पंचायती राज प्रकोष्ठ का प्रतिनिधि मंडल है, वो हम लोग अपना एक प्रतिनिधि मंडल लेकर, चूँकि पंचायती राज मंत्री इस समय हमारी उप मुख्यमंत्री आदरणीय रेणु देवी जी हैं, उनसे हम लोगों ने इस विषय पर बात की है कि अगर दलगत आधार पर चुनाव अगर होता है तो विकास के जितने भी जो कार्य हैं वो ज़्यादा मजबूती के साथ जो है ज़मीन तक पहुंच पाएंगे। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का संगठन हर गांव हर पंचायत में मजबूती के साथ हर बूथ पर हमारे संगठन है, तो निश्चित तौर पर अगर हमारे लोग चुनाव जीत के आएंगे तो वो अपने केवल वादा नहीं करेंगे बल्कि अपने गांव का विकास करेंगे, अपने टोलों का विकास करेंगे, अपने ब्लॉक का विकास करेंगे, अपने जिसको कहते हैं मोहल्ले और नगर का विकास कर पाएंगे। तो निश्चित तौर पे हम लोगों ने इस बात का जो है वो अब चर्चा जो है वो हम लोग अपने जो भी बड़े नेता हैं उनके समक्ष इस विषय को हम लोग रख रहे हैं और उनके तरफ से भी हम लोगों को सकारात्मक जो है वो उधर से भी हम लोगों को सकारात्मक रिस्पांस मिल रहा है और इस पर चर्चा चल रही है। फाइनल क्या होगा वो तो आने वाला समय ही बताएगा।
अगर पंचायत देखा जाए, गांव देखा जाए तो सड़क हो, बिजली हो, पानी हो, ये तमाम तरह की जो सुविधाएं हैं वो प्रधानमंत्री हो या मतलब जो भी विभाग हो उसके तरफ से बेहतर कार्य किया गया। आप भी पंचायत लेवल में घूमे होंगे, तमाम गांव का दौरा करते होंगे, क्या कुछ कमियां दिखी और वहाँ के लोगों के नस को टटोलने का काम किया होगा? वो भी लोग चाहते हैं कि दलगत चुनाव किया जाए।
देखिए, निश्चित तौर पर देखिए, एक सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि बिहार और जो है एक आध और कोई राज्य जो है वो छूट जाते हैं, बाकी सारे राज्य में जो भी इस तरह के जो चुनाव होते हैं वो दलगत आधार पर होते हैं और इसको इस रूप में देखा जाता है कि जिस दल की पंचायत चुनाव में मजबूती होती है उस दल की विधानसभा चुनाव में, लोकसभा चुनाव में वो जो है वो ज़्यादा अच्छा परिणाम उसका आता है। आप निश्चित तौर पर देखें, ये ये अभी हम लोग के समक्ष आया है कि अभी जो तेलंगाना में जो हैदराबाद में नगर निगम का चुनाव हुआ, उस नगर निगम के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी चार से अड़तालीस सीटों के ऊपर जो है वो उसने अपनी बढ़त बनाई। इसका एक सुखद परिणाम ये देखने को मिल रहा है कि अगली बार जब विधानसभा चुनाव जो है 2024 में तेलंगाना में होगा तो उसके जो है प्रबल दावेदार के तौर पर भारतीय जनता पार्टी को माना जा रहा है। तो हमारी अगर नीचे की इकाई मजबूत होती है, हम नीचे की इकाई में अगर हम चुनाव जीत के आते हैं तो निश्चित तौर पर फिर विधानसभा में चुनाव जीत कर हम अपनी सरकार बनाते हैं, जो है लोकसभा में चुनाव जीतकर हम केंद्र में अपनी सरकार बनाते हैं। तो ये तो हम लोग भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का तो यही प्रयास रहेगा कि भाई हम लोग हर जगह पर जो है वो अपने बूथ को मजबूत करें, अपने पंचायत को मजबूत करें, अपने वार्ड को मजबूत करें।
एक चीज़ और है, आखिरी सवाल है, जदयू नहीं चाहती है कि दलगत आधार पे चुनाव हो, पंचायत चुनाव हो, लेकिन अगर वहीं हैदराबाद की बात कर ली जाए तो देश के गृह मंत्री अमित शाह जो सबसे नीचे लेवल का चुनाव होता था उसमें वो प्रचार प्रसार में गए और रिजल्ट भी अच्छा देखने को मिला, लेकिन एक अच्छा मैसेज भी देने का काम किया था कि चुनाव अगर नीचे लेवल के लोग हो, गाँव के लोग हो, वो भी अपने हैं और उनको भी कहीं ना कहीं विकास की ज़रूरत।
नहीं देखिए, ये बात कहना कि जदयू चुनाव नहीं चाहती है, ये मेरे हिसाब से सही नहीं होगा। जदयू क्यों नहीं चाहेगी? जदयू के जो नेता है इसका जवाब तो वही अच्छा दे पाएंगे, लेकिन हमको ऐसा नहीं लगता है कि कहीं ना कहीं एक थोड़ी परेशानी रही है। परेशानी क्या रही है कि लगभग उन्नीस सौ चौरासी के बाद जो है, तेरा, तिरासी चौरासी के बाद जो है वो आ, वार्ड का चुनाव और जो त्रिस्तरीय पंचायत का चुनाव जो है वो बिहार में रुक गए थे और 20 साल के बाद लगभग जो 2004 में जो है ये चुनाव पुनः शुरू हुए और उस चुनाव के शुरू होने के बाद की जो प्रक्रिया हुई और उस चुनाव को फिर मजबूती के साथ जो है ना, और हमारे मुख्यमंत्री NITISH KUMAR जी ने जो एक पूरे देश के सामने एक उदाहरण दिया। त्रिस्तरीय पंचायत में पूरे देश में कहीं भी जो है महिला आरक्षण लागू नहीं था और जो है ना, जहां पूरे देश भर की महिलाएं जो है महिला सशक्तिकरण के लिए, राजनीतिक सशक्तिकरण के लिए वो संघर्ष कर रही थी कि 33% आरक्षण मिले, वहां बिहार में जो है वो लगभग जो है 50% का आरक्षण मिलने के बाद आज अगर लगभग 1,20,000 जो है वो त्रिस्तरीय पंचायत के जो पद होते हैं उसमें लगभग 60% जो जनप्रतिनिधि हैं वो महिलाएं हैं। ये अपने आप में पूरे भारत में ये अपने आप में एक उदाहरण है कि महिला सशक्तिकरण जो है पंचायती राज में की व्यवस्था में जो 50% आरक्षण और उसके अतिरिक्त जो सामान्य सीटों में 10% अतिरिक्त महिलाएं जीत के आई हैं, तो इस इसके कारण जो है बिहार आज जो है त्रिस्तरीय पंचायत में जो है एक अग्रणी भूमिका निभा पाया। तो दलगत आधार पर जो भी कारण है उन कारणों को दूर करने का जो है वो हम लोग सरकार से मांग कर रहे हैं, अपनी पार्टी के शीर्ष नेताओं से इस विषय पर बात कर रहे हैं कि अगर अगर दलगत आधार पर होगा तो और ज़्यादा व्यवस्थित ढंग से बिहार ने निश्चित तौर पर जो है, जो एनडीए की सरकार पिछले पंद्रह सोलह वर्षों से चल रही है, इस सरकार से हम लोगों को फ़ायदा मिला है, लेकिन अभी कुछ और फ़ायदे जो है वो बाकी हैं, उस उन फ़ायदों को लेने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं। और इसमें तो निश्चित तौर पर मैं ये कहूँगा कि भाई जो राजद के, के लोग हैं या कांग्रेस के लोग हैं, इसके लिए तो दोषी वो हैं, क्योंकि पहले कांग्रेस की सरकार थी और जिस समय राजद की सरकार थी तो राजद की सरकार ने इसको जो है दलगत आधार पर होने नहीं दिया। तो इसके लिए जिम्मेवार किसी एक दल को या एक व्यक्ति को नहीं ठहराया जा सकता। पूरी की पूरी व्यवस्था जो है कि बिहार में जो, जो है अगर बहत्तर तिहत्तर वर्षों में जो है अगर दलगत आधार पर पंचायत का चुनाव नहीं हुआ तो इसके लिए किसी व्यक्ति या किसी दल को जो दोषी ठहराया नहीं जा सकता। हाँ, आज हम इस सरकार में शामिल हैं और इसी कारण जो है हम लोगों ने इस बात की ज़रूरत को समझा है और इस बार निश्चित तौर पर हमारे केंद्रीय नेतृत्व ने भी इस ज़रूरत को समझा है और इसी कारण इस बार पंचायती राज का जो विभाग है वो भारतीय जनता पार्टी के का मंत्रालय जो है वो भारतीय जनता पार्टी के कोटे में आया है और हम लोग इस पर लगातार काम कर रहे हैं।
एक चीज़ और है, अगर पूरे बिहार में पंचायत की बात कर ली जाए, आठ हज़ार आठ सौ सैंतीस के लगभग पंचायत चुनाव पंचायत हैं। आप गए होंगे वहाँ के जो जीते हुए अभी मुखिया होंगे या जो भी अन्य पद पे लोग होंगे, उनसे आपकी बात हुई होगी, वो लोग भी क्या मतलब इस तरह का प्रस्ताव चाहते हैं कि हाँ दलगत अगर चुनाव कराया जाए तो बेहतर होगा?
नहीं, निश्चित तौर पर एक अगर मैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की हैसियत से अगर मैं आपको ये कहूँ तो निश्चित तौर पर हम कार्यकर्ताओं का एक दर्द तो है। होता ये है कि जब अगर अगर दलगत आधार पर चुनाव नहीं होता, पार्टी सिंबल नहीं होता है, तो वैसी स्थिति में हमारे ही दल के जो है एक ही जिसको कहते हैं ना पंचायत से कई उम्मीदवार हो जाते हैं, जिससे हमारा वोट बढ़ जाता है और आपस में हम लोगों की जो है वो जो ट्यूनिंग है उसमें थोड़ी परेशानी हो जाती है। तो हम लोग अगर एक व्यक्ति को जैसे विधानसभा का टिकट मिलता है और वो सारे पूरी पार्टी के कार्यकर्ता उसके लिए काम करते हैं, उसी तरीके से कि, कि, कि किसी वार्ड में अगर किसी व्यक्ति के का नाम तय हो जाएगा और उसको पार्टी का सिंबल रहेगा तो निश्चित तौर पर पूरी जो है पार्टी उसके पीछे ताकत लगाएगी। पंचायत में जिसको भी अगर टिकट मिल जाएगा कि भाई ये हमारा मुखिया का उम्मीदवार है तो निश्चित तौर पर फिर पूरी पार्टी उसके लिए, तो इससे तो हम लोगों की पार्टी को नीचे स्तर पर मजबूती मिलेगी, इससे तो कोई इनकार नहीं है।
ये थे मुकेश कुमार नंदन जी, जिनको जिम्मेवारी दी गई है BJP को पंचायत लेवल में जाके मजबूत करने की, और जिस प्रकार से पंचायत चुनाव जो होने वाला है वो दलगत आधार पर चुनाव हो, इसकी डिमांड भी करते हैं और इसको लेके ये आला कमान को प्रस्ताव भी भेजे और इसको लेके लगातार कोशिश जो है वो जारी है। रोहित यादव, NBC 24 Patna.
साउथ इंडियन खाना खाने के शौकीनों के लिए एकमात्र रेस्टोरेंट चेन्नई डोसा प्लाजा, जहां आपको मिलेगा 107 किस्म का डोसा, इडली, उत्तपम समेत कई स्पेशल डिश। एक ही छत के नीचे नॉन वेज और वेज दोनों तरह की डिश का उठाए जायका। स्वाद ऐसा कि एक बार यहाँ खाने के बाद आप बार बार आएंगे। न्यू टाउन सिटी और चेन्नई डोसा प्लाजा, पता नोट कर लीजिए, Gorakhnath complex, east boring canal road, Patna. हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है आठ छः नौ तीन दो शून्य आठ दो नौ शून्य।
NBC 24, सच की ताकत।